हेलो दोस्तों, आज के क्लास में हम Eduteria Bihar सामान्य अध्ययन का practice set fifth and six को सॉल्व करेंगे। मेरा नाम प्रियंका है और मेरी क्लास में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। प्रैक्टिस सेट फिफ्थ का पहला क्वेश्चन है, झारखंड राज्य के विभाजन से पूर्व बिहार में लोकसभा तथा राज्यसभा की सीटों की संख्या क्रमशः कितनी थी? झारखंड राज्य के विभाजन से पूर्व में बिहार में लोकसभा तथा राज्यसभा की सीटों की संख्या क्रमशः कितनी थी? चौवन एवं बाईस। बिहार में अब तक कुल कितनी बार राष्ट्रपति शासन लागू किया गया है? बिहार में अब तक कुल कितनी बार राष्ट्रपति शासन लागू किया गया है? कुल आठ बार। निम्नलिखित में से कौन राज्यपाल को उसके पद से बर्खास्त कर सकता है? राष्ट्रपति। राष्ट्रपति राज्यपाल को उसके पद से बर्खास्त कर सकता है। राज्य मंत्री परिषद की बैठकों की अध्यक्षता निम्नलिखित में कौन करता है? मुख्यमंत्री। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में महाधिवक्ता का वर्णन किया गया है? अनुच्छेद एक सौ पैंसठ। अनुच्छेद एक सौ पैंसठ में महाधिवक्ता का वर्णन किया गया है। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय निम्न में कौन करता है? कोई धन कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय निम्न में कौन करता है? विधानसभा अध्यक्ष करता है। निम्नलिखित में से कौन व्यक्ति बिहार के मुख्यमंत्री के पद पर सबसे कम समय तक रहे? सतीश प्रसाद सिंह। सतीश प्रसाद सिंह बिहार के मुख्यमंत्री के पद पर सबसे कम समय तक रहे हैं। दिए गए विकल्पों में सबसे कम जिला वाला प्रमंडल कौन सा है? भागलपुर जिला। भागलपुर जिला सबसे कम जिला वाला प्रमंडल है।
किसी राज्य का वैधानिक प्रधान कौन होता है? किसी राज्य का वैधानिक प्रधान कौन होता है? राज्यपाल। बिहार में लोकसभा हेतु कितनी सीटों अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित है? छह सीटें। छह सीटें अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित है। उर्दू भाषा को दूसरी राज्य भाषा के रूप में मान्यता देने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? उर्दू भाषा को दूसरी राज्य भाषा के रूप में मान्यता देने वाला भारत का पहला राज्य है बिहार राज्य। जिला परिषद अध्यक्ष अपना त्याग पत्र किसे देता है? जिला दंडाधिकारी को अपना त्यागपत्र देता है। बिहार का कौन सा जिला नेपाल तथा पश्चिम बंगाल दोनों से सीमा साझा करता है? किशनगंज जिला। बिहार का किशनगंज जिला नेपाल तथा पश्चिम बंगाल दोनों से सीमा साझा करता है। किस भारतीय राज्य के साथ नेपाल सबसे लंबी सीमा साझा करता है? बिहार राज्य। बिहार राज्य के साथ नेपाल सबसे लंबी सीमा साझा करता है। निम्नलिखित में से बिहार का सर्वोच्च पर्वत चोटी है सोमेश्वर श्रेणी। बिहार में सबसे अधिक वर्षा किस जिले में होती है? किशनगंज जिले में। किशनगंज जिले में सबसे अधिक वर्षा होती है। बिहार में आपदा प्रबंधन हेतु सेंदई फ्रेमवर्क को लागू कब किया गया? 2015 में। बिहार में आपदा प्रबंधन हेतु सेंदई फ्रेमवर्क को 2015 में लागू किया गया। बिहार का कौन सा जिला जूट उत्पादन में अग्रणी है? पूर्णिया जिला। बिहार का पूर्णिया जिला जूट उत्पादन में अग्रणी है। गंगा के दक्षिणी भाग के मैदानों में कौन सी मिट्टी प्रमुख रूप से पाई जाती है? केवाल मिट्टी। कर्मनाशा नदी बिहार के किस स्थान पर गंगा नदी से मिलती है? चौसा के निकट। कर्मनाशा नदी बिहार के चौसा के निकट स्थान पर गंगा नदी से मिलती है।
कांवर झील बिहार के किस जिला में स्थित है? कांवर झील बिहार के किस जिले में स्थित है? बेगूसराय जिले में स्थित है। निम्नलिखित में से कौन सा जलकुंड मुंगेर में स्थित है? सीता कुंड, रामेश्वर कुंड, ऋषि कुंड। ये तीनों जलकुंड मुंगेर में स्थित है। ऑप्शन डी उपयुक्त में एक से अधिक। Option D right answer. Rajpur नहर परियोजना किस नदी पर स्थित है? कोसी नदी पर। कोसी नदी पर राजपुर नहर परियोजना स्थित है। 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या की दृष्टि से बिहार का सबसे छोटा जिला कौन है? शेखपुरा जिला। बिहार के किस जिले का महिला साक्षरता दर सबसे न्यूनतम है? सहरसा जिले का महिला साक्षरता दर सबसे न्यूनतम है। कर्नाट वंश का अंतिम शासक था। कर्नाट वंश का अंतिम शासक था हरि सिंह देव। निम्न में से किस पाल शासक की राजधानी मुंगेर बिहार थी? निम्न में से किस पाल शासक की राजधानी मुंगेर बिहार थी? देवपाल शासक की राजधानी मुंगेर बिहार थी। दरभंगा में एक दुर्ग एवं जामा मस्जिद का निर्माण करवाने वाला सुल्तान था मोहम्मद बिन तुगलक। शेर शाह ने मुगलों के विरुद्ध संघर्ष से किससे सहायता प्राप्त की थी? चेरो शासकों से। चेरो शासकों से सहायता प्राप्त की थी। सिकंदर लोदी ने हुसैन शाह शर्की को पराजित कर किसे बिहार का प्रभारी नियुक्त किया? दरिया खान नुहानी को बिहार का प्रभारी नियुक्त किया। चौसा के युद्ध में शेर शाह ने हुमायूं को कब पराजित किया था? 26 जून पंद्रह में। शेर शाह का प्रशासनिक प्रयोगशाला था। शेर शाह का प्रशासनिक प्रयोगशाला था सासाराम में। शेर शाह ने अपने शासनकाल में पटना में एक दुर्ग का निर्माण कराया था तथा पुनः इस नगर को राजधानी के रूप में विकसित किया। इसकी चर्चा है तारीख ए दाऊदी। इसकी चर्चा है तारीख ए दाऊदी।
अकबर ने 1550 में बिहार में किसे गवर्नर सूबेदार नियुक्त किया? खान ए खानम को सूबेदार नियुक्त किया। किस मुगल शासक के समय बिहार में सर्वाधिक विद्रोह हुआ? अकबर। अकबर के समय में बिहार में सर्वाधिक विद्रोह हुआ। सिख धर्म के प्रवर्तक गुरु नानक देव ने निम्न में बिहार के किस क्षेत्र का भ्रमण किया था? मुंगेर में, भागलपुर, राजगीर, इन तीनों क्षेत्रों का भ्रमण किया था। Option D right answer. Mughal शासक फर्रुखसियार ने अंग्रेजों को बिहार एवं बंगाल में व्यापार करने के लिए किस वर्ष स्वतंत्रता प्रदान की? वर्ष 1717 में। किस मुगल शासक ने शासनकाल में अंग्रेजों ने पटना में अपनी फैक्ट्री स्थापित की? शाहजहां ने। शाहजहां के शासनकाल में अंग्रेजों ने पटना में अपनी फैक्ट्री स्थापित की। अंग्रेजों की पटना फैक्ट्री का प्रधान जॉर्ज चाणक्य कब बना? सोलह ईस्वी में। बिहार आने वाला पहला अंग्रेज यात्री था रॉल्फ फिच। रॉल्फ फिच बिहार आने वाला पहला अंग्रेज यात्री था। बिहार में होम रूल लीग की स्थापना कब किया गया? बिहार में होम रूल लीग की स्थापना कब किया गया? 16 दिसंबर 1916 में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सत्ताईसवां अधिवेशन कहाँ हुआ था? पटना में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सत्ताईसवां अधिवेशन पटना में हुआ था। मुजफ्फरपुर बम कांड 1908 में किसे फांसी की सजा हुई थी? खुदीराम बोस। खुदीराम बोस को मुजफ्फरपुर बम कांड में फांसी की सजा हुई थी। चंपारण में कृषि की स्थिति के जांच के लिए नियुक्ति जांच समिति के अध्यक्ष थे M G Sly. M G Sly Champaran में कृषि की स्थिति जांच के नियुक्ति के जांच समिति के अध्यक्ष थे। बिहार आने वाले निम्नलिखित चर्चित विदेशी यात्रियों में से सबसे पहला यात्री कौन था? मैगस्थनीज सबसे पहले यात्री था।
चौबीसवें तीर्थकर महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? कुंडल ग्राम में। चौबीसवें तीर्थकर महावीर का जन्म कुंडल ग्राम में हुआ था। अशोक के स्तंभ लेखों में निम्न में से कौन सा बिहार में स्थित है? लौरिया अरेराज, लौरिया नंदनगढ़, रामपुरवा। उपयुक्त में एक से अधिक। Right answer D. Kanishka ने पाटलिपुत्र के किस बौद्ध विद्वान विद्वान को अपने दरबार में आश्रय दिया था? अश्वघोष को अपने दरबार में आश्रय दिया था। तृतीय बौद्ध संगीति का अध्यक्षता किसने किया था? तृतीय बौद्ध संगीति की अध्यक्षता किसने किया था? मोगलीपुत्र तिष्क ने किया था। हर्यक वंश के पश्चात मगध पर किस वंश का उदय हुआ? शिशुनाग वंश का उदय हुआ। हर्यक वंश के पश्चात मगध पर शिशुनाग वंश का उदय हुआ। प्रैक्टिस सेट सिक्स का पहला क्वेश्चन है, शिशुनाग ने किसे पराजित कर शिशुनाग वंश की स्थापना की? नागदशक ने। नागदशक ने शिशुनाग ने किसे पराजित कर शिशुनाग वंश की स्थापना की? नागदशक ने। पाटलिपुत्र को मगध की अस्थायी राजधानी के रूप में किसने स्थापित किया? कालाशोक ने स्थापित किया। वाणभट्ट द्वारा रचित हर्षचरित के अनुसार कालाशोक की हत्या चाकू मारकर किसके किया था? वाणभट्ट द्वारा रचित हर्षचरित के अनुसार कालाशोक की हत्या चाकू मारकर किसने किया था? महापद्मनंद ने किया था। अजातशत्रु ने किस राज्य के साथ युद्ध में प्रथम बार शिलाकंटक तथा रत्नमुसल जैसे नवीन शस्त्रों का प्रयोग किया था? वज्जी के साथ। निम्न में कौन सा महाजनपद गणतंत्र था? वज्जी महाजनपद गणतंत्र था। आदि मानव के निवास के आरंभिक साक्ष्य बिहार में कहाँ से प्राप्त हुई थी? आदि मानव के निवास के आरंभिक साक्ष्य बिहार में कहाँ से प्राप्त हुई थी? मुंगेर एवं नालंदा से प्राप्त हुई थी। बिहार सहित पूर्वी भारत में आर्यों का आगमन हुआ था उत्तर वैदिक काल में।
बिहार प्रांतीय किसान सभा की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? बिहार प्रांतीय किसान सभा की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? स्वामी सहजानंद सरस्वती के द्वारा किया गया था। ईरानी यात्री अब्दुल लतीफ़ किस मुगल शासक के शासनकाल में बिहार आया था? अकबर के। अकबर के शासनकाल में बिहार आया था। बिहार के किस उप नवाब की अफगानों ने हत्या कर दी थी? बिहार के किस उप नवाब की अफगानों ने हत्या कर दी थी? जैनुद्दीन हैबत जंग ने। बिहार में शेरों के व्यापार का एकाधिकार अंग्रेजों को किसने प्रदान किया? मीर जाफर ने प्रदान किया। बक्सर के युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने किया था? हेक्टर मुनरो ने किया था। अठारह के विद्रोह में कहाँ के पुलिस जमादार हसन अली खां को फांसी की सजा दी गई थी? तिरहुत के पुलिस। तिरहुत के पुलिस जमादार हसन अली खां को फांसी की सजा दी गई थी। निम्न में से कौन सा व्यक्ति बिहार में होम रूल लीग से संबंधित नहीं थे? Rajendra Prasad home rule league से संबंधित नहीं थे। अखिल भारतीय कांग्रेस का सैंतीसवां अधिवेशन बिहार में कहाँ आयोजित हुआ था? गया में। अखिल भारतीय कांग्रेस का सैंतीसवां अधिवेशन बिहार में गया में आयोजित हुआ था। बिहार में राजनैतिक पीड़ित दिवस कब मनाया गया? 10 अगस्त उन्नीस सौ उनतीस। 10 अगस्त उन्नीस सौ उनतीस में राजनैतिक पीड़ित दिवस मनाया गया। उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में पटना में स्थापित बिहार सोशलिस्ट पार्टी के सचिव कौन थे? जयप्रकाश नारायण। जयप्रकाश नारायण उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में स्थाप पटना में स्थापित बिहार सोशलिस्ट पार्टी के सचिव थे। मुंगेर में सविनय अवज्ञा आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? श्री कृष्ण सिंह ने। मुंगेर में सविनय अवज्ञा आंदोलन का नेतृत्व श्री कृष्ण ने किया था।
बिहार प्रदेश कांग्रेस कमेटी के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? हसन इमाम। हसन इमाम बिहार प्रदेश कांग्रेस कमेटी के प्रथम अध्यक्ष थे। बिहार में स्वराज दल का गठन किसकी अध्यक्षता में हुआ था? नारायण प्रसाद की अध्यक्षता में हुआ था। पटना में स्थापित अनुशीलन समिति की शाखा के संचालन का दायित्व किसको सौंपा गया था? सचिंद्रनाथ सन्याल को सौंपा गया था। बहावी आंदोलन का मुख्य केंद्र था पटना। बहावी आंदोलन का मुख्य केंद्र था पटना। द बिहार हेराल्ड के संपादक निम्न में कौन थे? Guru Prasad Sen. Guru Prasad Sen the Bihar Herald के संपादक थे। बिहार के क्रांतिकारी नेता खुदीराम बोस को फांसी दी गई थी 11 अगस्त 1908 में। 11 अगस्त 1908 में बिहार के क्रांतिकारी नेता खुदीराम बोस को फांसी दी गई थी। किसकी अध्यक्षता में वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में छात्रों की राजनीति में रुचि लेने के लिए अखिल भारतीय छात्र दिवस मनाया गया था? राम वृक्ष बेनीपुरी। 11 अगस्त 1942 को पटना में हुए सचिवालय गोलीकांड में निम्न में से कौन से व्यक्ति शामिल थे? उमाकांत प्रसाद, रामानंद सिंह शामिल थे। ऑप्शन डी राइट आंसर, उपयुक्त में एक से अधिक। उमाकांत प्रसाद सिंह और रामानंद सिंह पटना में हुए सचिवालय गोलीकांड में शामिल थे। 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार के किस जिले का लिंगानुपात सर्वाधिक है? गोपालगंज जिले का लिंगानुपात सर्वाधिक है। जनसंख्या घनत्व की दृष्टि से भारतीय राज्यों तथा केंद्र शासित प्रदेशों में बिहार का स्थान कौन सा है? बिहार का स्थान है छठा स्थान। निम्न में से कौन स्वतंत्रता के पश्चात बिहार के प्रथम राज्यपाल थे? जय राम दास दौलत राम। जय राम दास दौलत राम स्वतंत्रता के पश्चात बिहार के प्रथम राज्यपाल थे।
प्रसिद्ध सीताकुंड का संबंध किस जिले से है? प्रसिद्ध सीताकुंड का संबंध किस जिले से है? मुंगेर जिले से संबंध है। बिहार के किस जिले में तराई मिट्टी की सर्वाधिक बहुलता पाई जाती है? पश्चिम चंपारण जिले में। पश्चिम चंपारण जिले में तराई मिट्टी की सर्वाधिक बहुलता पाई जाती है। किस लोक नृत्य का संबंध बिहार से है? किस लोक नृत्य का संबंध बिहार से है? नचारी, जोगीरा, झिझिया। उपयुक्त में एक से अधिक। इन तीनों का संबंध बिहार से है। Option D right answer. Ramdhari Singh Dinkar का संबंध किस जिले से था? बेगूसराय जिले से। रामधारी सिंह दिनकर का संबंध बेगूसराय जिले से था। मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना के अंतर्गत बिहार में लड़की के परिवार वालों को शादी के समय कितनी राशि सहायता के रूप में दी जाएगी? पाँच हजार रुपये। पाँच हजार रुपये राशि सहायता के रूप में दी जाएगी। बिहार में जिला परिषद की कुल संख्या कितनी है? बिहार में जिला परिषद की कुल संख्या कितनी है? कुल संख्या अड़तीस है। पटना नगर निगम की स्थापना किस वर्ष की गई? वर्ष उन्नीस सौ बावन में। संविधान के किस अनुच्छेद के तहत महाधिवक्ता को विधानसभा में बोलने तथा कार्यवाही में भाग लेने का अधिकार है, परंतु मत देने का अधिकार नहीं है? अनुच्छेद 177। राज्य विधानमंडल के अंग होते हैं। राज्य विधानमंडल के अंग होते हैं राज्यपाल, विधानसभा, विधान परिषद। Option D right answer. राज्य उच्च न्यायालय के अंतर्गत अभिलेख न्यायालय का उल्लेख किया गया है अनुच्छेद 215 के अंतर्गत। बिहार विधान परिषद में सीटों की संख्या वर्तमान में कितनी है? विधान परिषद में सीटों की संख्या वर्तमान में पचहत्तर है।
बिहार में श्री कृष्ण के नेतृत्व में मंत्रिमंडल का गठन कब हुआ था? 20 जुलाई 1937 में। राज्यपाल को शपथ कौन दिलाता है? राज्यपाल को शपथ कौन दिलाता है? राज्य के मुख्य न्यायाधीश। ब्रह्मयोनि पहाड़ी बिहार के किस जिले में स्थित है? ब्रह्मयोनि पहाड़ी बिहार के किस जिले में स्थित है? गया जिले में स्थित है। 2021 में प्रसिद्ध कलरव महोत्सव का आयोजन किस अभ्यारण्य में किया गया था? नागी नकटी पक्षी अभ्यारण्य में किया गया था। प्रसिद्ध राजगीर रोपवे का निर्माण किस देश के सहयोग से किया गया? जापान देश के सहयोग से किया गया। प्रसिद्ध तीर्थ स्थल थावे किस जिले में स्थित है? प्रसिद्ध तीर्थ स्थल थावे किस जिले में स्थित है? गोपालगंज जिले में स्थित है। बिहार का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग निम्न में कौन है? N S thirty one. N S thirty one Bihar का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है। बिहार में सर्वप्रथम रेल परिवहन की शुरुआत कब की गई? 1860 से अठारह में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा पटना मेट्रो प्रोजेक्ट का शिलान्यास कब किया गया? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा पटना मेट्रो प्रोजेक्ट का शिलान्यास कब किया गया? 17 फरवरी 2019 में। बिहार के कुल सीमावर्ती जिलों की संख्या कितनी है? बिहार के कुल सीमावर्ती जिलों की संख्या कितनी है? कुल 22 है। बिहार के कुल सीमावर्ती जिलों की संख्या 22 है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। क्लास अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, थैंक यू.